दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आषाढ़ माह की आखिरी एकादशी यानी देवशयन एकादशी, इस दिन भगवान विष्णु अपने निंद्रा अवतार में जाएंगे और यह निंद्रा अवतार में जाने से पहले भगवान शिव को वह सारी जिम्मेदारी देकर जाएंगे। और इस उपलक्ष्य में यदि आपके जीवन में आपकी कोई मनोकामना है तो आप भगवान शिव के समक्ष यह मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। बहुत ही सरल सा उपाय है। पूजनीय पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में इस उपाय का वर्णन किया है। इसके लिए आपको क्या चाहिए? इसके लिए आपको बेलपत्र चाहिए। बहुत ही सुंदर सुंदर और प्यारी प्यारी आप बेलपत्र ले लें, कटी फटी नहीं होनी चाहिए। सात बेलपत्र आपको चाहिए और साथ में आपको चाहिए गंगा जल। जी हाँ, गंगा जल। आपके पास गंगा जल अगर ज़्यादा मात्रा में है तो आप ज़्यादा मात्रा में भी कलश में ले सकते हैं और कम मात्रा में है तो पहले कलश में आप पानी भर लें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें। उसके बाद सात बेलपत्र जो आपने ली है उन सातों बेलपत्रों को आप कलश में डाल दें। अब आपको क्या करना है, आप कलश में भी डाल सकते हैं बेलपत्र, नहीं तो आप हाथ में भी लेकर जा सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो। अब आपको शिव मंदिर जाना है। शिव मंदिर में आपको नंदी महाराज मिलेंगे। हर शिव मंदिर में नंदी महाराज अवश्य ही होते हैं। नंदी महाराज का जो उठा हुआ पैर होता है, उस पैर पर आपको यह जो गंगा जल वाला जल है वह अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करना है। लेकिन वहाँ पर एक भी बेलपत्र आपको अर्पित नहीं करना है। उसके बाद आपको शिवजी के पास जाना है और शिवलिंग पर एक एक करके आपको बेलपत्र अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का स्मरण करना है। बस इतना सा यह उपाय करना है, आपके जीवन की हर मनोकामना पूर्ण होगी। भगवान भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करेंगे। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव। धन्यवाद दर्शकों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।